हलो एन वेलकम बैक टू माई चैनल कुकुवी खुशबू तो फ्रेंट्स आज मिलाई हूँ आपके लिए सर्थियों की खास हरी भरी ताजी मेथी के थेपले जिसे आप रेकफस्ट में तो बना ही सकते हैं साथ में कभी सफर में जाना हो तो आप इसको बना कर ले जा सकते हैं सेर्फ लाइफ इतनी है कि कितने दिन भी आप रख लेंगे यह बिल्कुल भी खराब नहीं होते तो चली बनाना शुरू करते हैं तो सबसे पहले थेपले को बनाने के लिए हमें हरा धनिया हरी मीर्च और अध्रक की जो है एक पेश्ट तयार करने होगी तो सबको मैंने मेथी को हमें डंटी जो है उसकी बिल्कुल नहीं लेनी है इस बात का खार ध्यान रखें छोटी-छोटी सी पत्या लेंगे और पानी से अच्छे से हम उसको वाश कर लेंगे और उसके बाद हम करेंगे इसको चॉप तो सबसे पहले मैंने इसको चॉपिंग बोर्ट पे बहार आ जाती है तो उससे बहुत ही बेकार हो जाता है और उसको फ्राइ करने में भी पराठो को थेपलो को बहुत दिक्कत होती है तो इस तरह से ध्यान रखें कि डंठल को हटा कर बारिक-बारिक पत्तियों का ही यूज करें इसलिए जीरे की भी जो मैंने पेष्ट जाते हैं उसको बेलते हैं तो जीरा भी उसमें से बाहर आ जाता है चू की बिल्कुल भी अच्छा नहीं होता तो यह इस तरह से मैंने इसको चौप कर लिया है अपसारी मेथी को हमने चौप कर रहा है इसको हम साइड में डखके आंटा लगाएंगे तो सबसे पहले मैंने यह 200 क्राम के करीब ले लिया है और इसी में में बेशन को डाल दूंगी इसे के साथ करके डालेंगे कशूरी मेथी इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है एक चम्माज के करीब हम इसमें डाल देंगे क्रोम सीट्स अजवाइन आधा चम्माज कश्मीरी कलर आधा चम्माज हलदी का पावडर, एक चम्माज लालमीच का पावडर और एक चम्माज हम डाल देंगे सेचा में सीट्स यानी वाले तील जों होते है और आदा चम्मज हम ऐसा फटेडा हींग डाल देंगे मोयन के लिए हम डालेंगे इसमें ओयल आप चाहे तो घी का यूज भी कर सकते हैं और इसी के साथ जो हमने हराधनिया हरीमीज और अदरक और जीरे की पेस्ट रेटी करी थी उसको भी हम इसमें डाल देंगे इसमें दही तो दही जरूर से डालें इसी से थेपले जो हैं बहुत देश्टी बनते हैं अब हम डालेंगे लास्ट हमारा मेथी जैसे के नाम ही मेथी के थेपले हैं तो इस तरह से इसको डालने के बाद हम हातों से इसको मिक्स करेंगे और उसके बाद जब हमें लगेगा तभी हम पान को बना सकते हैं बहुत ही टेश्टी होते हैं और आप इन्हें कितने दिन तक भी रख लेंगे बिल्कुल सॉफ्ट रहते हैं मार्किट से भी अक्सर हम लोग थेपले लेते हैं उसकी भी सेल्फ लाइब बहुत होती है लेकिन घर में आप अपने हाथ से बनाएंगे तो बहुत रालकर हमने एक आटा लगा लिया है अब इसकी ऊपर हम थोड़ा सा ओयल ग्रीस करेंगे और इसको हम थोड़ा कम से कम 15-20 मिनट के लिए रैस्ट के लिए रख देंगे जिससे कि हमारे जो थेपले हैं वो और भी टेश्टी और सॉफ्ट बने अब छोटे साइज का मैंने ड पतले बनाया जाते हैं और पराठे होते हैं वो मोटे बनाया जाते हैं तो इस चीज का ध्यान रखें कि बहुत सी पतला हमें बेलना है मैं आपको दिखा भी देती हूं तो यह देखिए इस तरह से हमारा जो बहुत बड़ी असा थेपला तयार हो किया है और आप इसको कभी मेथी मलाई मटर और कभी हम पराठे और कभी हम थेपले तो जो थेपले होते हैं उसकी सैफ लाइप इतनी होती है कि यह अराम से 10-15 दिन भी चल जाते हैं तो आपको इसे बहुत अच्छे से जो है कवर वगयरा करके रखना होता है थेपले बनाने का बस यही फायदा ह होता है तो यह देखिए बहुत ही बढ़िया से हमारे थेपले बनकर तयार हो गए हैं और मैंने कम से कम 5-6 जो थेपले होते हैं उसको मैंने बना लिया है बनाने में आपने देखा होगा कि कितना असान होता है यह सिर्फ इसमें एक पेस्ट ही डालने होती है बाकी तो सारे घर के ही basic spices है लेकिन फिर भी यह खाने में बहुत मज़ेदार होते हैं तो चलिए अब हम इसको जो है फ्राइ कर लेते हैं तो मैंने एक तरफ गैस पर रख दिया था तावा और उस पे मैंने एक थेपले को डाल दिया है और इस तरह से अलटते पलटते हुए हम थेपलो को स फ्राइ कर लेंगे और यह बहुत बढ़िया सा आप देख रहे होंगे क्रिस्पी खस्ता और बहुत ही मज़ेदार सा हमारा थेपला बनकर तयार हो गया है तो बच्चे विवैसे मेथी वगरा खाना पसंद नहीं करते लेकिन आपकोने स्कूल के टिफिन में भी इन थेपलो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें